जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लुओ फेंग और उसकी पूरी टीम ने मिलकर अर्थ पर हमला करने वाले लोगों को डराकर भगा दिया था और उसके बाद अटूका उनके छोड़े गए सामान को चेक करने लगी थी कि क्या इसमें कोई ज़रूरी चीज़ है, पर उसमें उसे कुछ भी खास नहीं मिल रहा था। तभी अचानक से एक चिप आकर उसके फेस पर लगी, जिसे देखकर फैंग अपनी स्पिरिचुअल पावर्स उसे पास लाकर इस डिवाइस में लगाता है। तो उसके ऑन होते ही वो बातें कहती है, मिल गया सोल्यूशन। अब आगे ये एपिसोड भी स्टार्ट होता है बिल्कुल उसी सीन से जहां पर फैंग उस चिप को अपनी रिस्टी डिवाइस में लगाता है तो उनके सामने एक बड़ी सी स्क्रीन ओपन होती है जिसमें एक न्यूज़ आ रही थी और उसमें बताया जा रहा था कि क्यानवू ऑक्शन आज ही होने वाला है और इस ऑक्शन में बहुत सारे रेयर डिवाइसेस और अल्टीमेट वेपन्स लाए जाएंगे। उसे देखकर वो बाता खुश होते हुए लुओ फैंग से कहती है, लुओ फैंग क्या तुम्हें अब भी याद है क्यानवू ऑक्शन की तरफ से हमें जो इन्विटेशन मिला था? तो फैंग थोड़ी देर के लिए सोचने लगता है और फिर चौंकते हुए कहता है, हाँ। और फिर वो बातों से बताने लगती है, इस ऑक्शन इवेंट का लेवल बहुत ही ज़्यादा हाई है और इस ऑक्शन के अंदर बहुत सारी वैल्यूएबल आइटम्स मौजूद होंगी। अगर तुमने उन वैल्यूएबल आइटम्स में से कुछ बहुत ही ज़्यादा बेशकीमती ट्रेजर्स को हासिल कर लिया तो फिर तुम्हारी पावर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। वो बातें ये सब बताते हुए बहुत खुश हो रही थी, जबकि मिस्टर वू उसकी ये सारी बातें सुनकर गुस्सा हो रहा था, बेसिकली जेलस ही हो रहा था वो बातें की इंटेलिजेंस को देखकर। फैंग लीडर होंग और वॉरियर अलीशन ये जानकर काफी खुश हो गए थे। अब इसके बाद बिना देरी किए लुओ फैंग सीधा ऑक्शन में पहुंच जाता है, जहां पहुंचकर वो देखता है कि यहां पर तो बहुत सारे अदर प्लेनेट से लोग आए हुए हैं। फैंग इन सभी लोगों को देख रहा होता है कि तभी वो बाता उसे बताती है, यहाँ पर क्यानवू किंगडम के सभी पावरफुल और वेल्थी लोग इकट्ठा हो रहे हैं और ये ऑक्शन बहुत ही बड़ा है। इसमें total one lakh eighty two thousand peoples आए हुए हैं, जिनमें से हंड्रेड थाउजेंड लोग तो वर्ल्ड मास्टर लेवल पर है। वो भी फैंग को इतना बता ही रही थी कि तभी वहां पर ऑक्शन का होस्ट आ जाता है, जिसने वहां पर आते ही ऑक्शन को स्टार्ट करना शुरू कर दिया था। ऑक्शन को स्टार्ट होता हुआ देखकर फैंग भी अपनी जगह पर आकर बैठ जाता है। अब होस्ट वहां पर आने के बाद अपना एक बड़ा सा होलोग्राम बनाता है और यहाँ पर आए सभी लोगों को वेलकम करता है, जिसके साथ ही वहां पर मौजूद सभी लोग तालियों से होस्ट का वेलकम करते हैं। जबकि फैंग अपने अकाउंट बैलेंस को देख रहा होता है कि मेरे पास बिडिंग के लिए कितना पैसा बचा हुआ है। उसे पता चलता है कि उसके पास 4.3 ट्रिलियन यूनिवर्स कॉइन्स है, इसलिए वो खुश होते हुए कहता है, इस ऑक्शन में से कुछ वैल्यूएबल आइटम्स को हासिल करने के लिए पैसे काफी होने चाहिए। जैसे ही वो बबाता की तरफ देखता है तो बबाता उसे ना में सर हिलाते हुए दिखाई देती है। ये देखकर वो थोड़ा सा हैरान हो जाता है, इतने ज़्यादा पैसे भी काफ़ी नहीं है। जबकि दूसरी तरफ होस्ट इस ऑक्शन की सबसे पहली आइटम लेकर आता है, जो कि होती है ताना स्टार गैलेक्सी। वो बाता उसे देखकर खुश होते हुए कहती है, ये तो पूरी की पूरी स्टार गैलेक्सी है। होस्ट हमें इस गैलेक्सी के बारे में और भी डिटेल में बताता है कि यह ताना स्टार गैलेक्सी है जिसके अंदर टोटल 668 गैलेक्सीज हैं और ये पहले स्ट्रॉन्गेस्ट इमोर्टल की टेरिटरी हुआ करती थी। इसके बारे में ये जानकर फैंग तो बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया था, जबकि वहां पर मौजूद ऑडियंस वो तो अपनी सीट से खड़ी हो जाती हैं। उनके लिए ये बात बहुत ही शॉकिंग थी। आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि इनका क्या रिएक्शन था। तभी होस्ट बताता है, इसकी बिडिंग प्राइस है 300 हुन युआन। हुन युआन का सुनकर फैंग खड़ा हो जाता है और कहता है, ये तो एक न्यू करेंसी है। अब क्योंकि फैंग इस करेंसी के बारे में कुछ भी नहीं जानता था, इसलिए वो बातें उसे बताती है, एक हुन युआन 1 ट्रिलियन यूनिवर्स कॉइन्स के बराबर है और अभी इस वक्त तुम्हारे पास 4.3 हुन युआन है।
इस प्राइस के बारे में सुनकर फैंग का तो सर घूम जाता है और कहता है, जितने पैसे मेरे पास हैं, ये प्राइस तो उनसे 200 टाइम्स ज़्यादा है। इसी के साथ वो अपनी चेयर पर गिर गया था, मानो कि जैसे वो सदमे में चला गया हो। तभी वो बाता उसके पास आकर कहती है, अब क्योंकि हमारे पास फंड्स की कमी है, इसीलिए हमें पहले प्लान बनाना होगा कि हम क्या बाय करेंगे। मैंने इस ऑक्शन की लिस्ट में से कुछ ट्रेजर्स को फाउंड किया है जो तुम्हारे लिए सूटेबल है। ये कहने के बाद वो फैंग के सामने एक स्क्रीन ले आती है और उसे दिखाने लगती है कि वो कौन कौन से ट्रेजर्स हैं। उसने यहाँ पर फैंग के लिए तीन ट्रेजर्स को चूज किया था, जिसमें से सबसे पहला था गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस होगी 0.5 हुन युआन। सेकंड ट्रेजर है मूशा क्लैन स्किन, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस होगी वन हुन युआन। और थर्ड है लिंक फ्रूट। फैंग इन सभी ट्रेजर्स को देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाता है और इन्हें टेस्ट करने लगता है कि आखिर ये है क्या, और वो बाता उसे शो भी करवा देती है कि इन ट्रेजर्स के अंदर क्या क्या खसूसियात हैं, और वो वर्चुअल यूनिवर्स में ये सब चेक करने लगा था। और साथ ही साथ वो फैंग को इसकी डिटेल्स भी बताती है कि जो सबसे पहला ट्रेजर है गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट, वो नाइन गॉड वेपन्स में से एक के तौर पर जाना जाता है और ये स्पिरिचुअल पावर से कंट्रोल होगा। इसे बनाया गया है गोल्ड और स्पेस के ओरिजिनल लॉज को यूज करते हुए, और इस वेपन की टोटल नाइन फॉर्म्स हैं। अगर तुमने इसकी पहली फॉर्म को मास्टर कर लिया तो फिर तुम ऑलरेडी स्टार लेवल पर अनमैच्ड होगे, तुम्हारा सामना कोई भी स्टार लेवल का वॉरियर नहीं कर पाएगा। और इसके बाद वो बात इस वेपन की सारी की सारी फॉर्म्स के बारे में लुओ फैंग को बताती है कि ये कौन कौन सी फॉर्म्स में चेंज हो सकता है। इस वेपन की सबसे पहली और बेसिक फॉर्म एक डार्क गोल्ड कलर का स्टाफ है, जिसकी लेंथ टू मीटर्स और डायमीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर्स है। इसके अंदर गोल्ड और स्पेस के प्रिंसिपल्स की सीक्रेट टेक्निक मौजूद है। पहली फॉर्म का नाम है इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म, जिसमें नाइन गोल्ड स्वॉर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, जो कि होनिन गोल्ड लो के थ्रेशोल्ड को क्रॉस करती है। और इसकी ये पहली फॉर्म ही इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि कोई भी तुम्हारे लेवल का बंदा इसका सामना नहीं कर सकता। और इस वेपन की सेकंड फॉर्म है स्काई पियर्सिंग फॉर्म, जिसमें ये नाइन इल्यूजन गोल्ड स्वॉर्ड्स मिलकर एक रियल स्वॉर्ड बनाएंगी। और इसकी ये फॉर्म भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, तो तुम सोच ही सकते हो कि इसकी नाइन्थ फॉर्म एक्सट्रीमली पावरफुल होगी। यहाँ पर वो बात हमें ये सब बताने के साथ साथ इसका पूरा डेमो भी दे रही थी कि ये कैसे कैसे अलग अलग फॉर्म्स में ट्रांसफॉर्म होगी। और फिर वो हमें इसकी लास्ट फॉर्म के बारे में बताती है। जब ये अपनी नाइन्थ फॉर्म पर पहुंचेगी तो ये गोडली गोल्डन स्वॉर्ड बन जाएगी। जिस किसी ने भी इसकी सभी की सभी नाइन्थ फॉर्म्स को मास्टर किया है वो ऑलरेडी इमोर्टल लेवल का ब्रेक थ्रू कर चुके हैं। और अगर तुम ऐसा करने में कामयाब हो जाते हो तो फिर तुम सोच ही सकते हो कि तुम कितने ज़्यादा पावरफुल बन जाओगे। फैंग ये नज़ारा अपने सामने देखते हुए बहुत खुश हो रहा था। तभी वाता उसे गले से पकड़कर खींचते हुए कहती है, अभी कुछ और भी है जो इससे भी ज़्यादा पावरफुल है। ये कहते हुए वो उसे खींचकर दूसरी तरफ ले जाती है और अपने थ्रोन पर बैठाते हुए अपने सामने एक चीज़ दिखाती है जिसे फैंग बड़े ही गौर से देख रहा था। तो वाता उसे बताती है, ये है मूशा क्लैन स्किन। इस स्किन के सरफेस पर स्पेस की सीक्रेट टेक्निक मौजूद है और ये फ्यूचर में तुम्हें स्पेस टेक्निक्स को मास्टर करने में हेल्प कर सकती है। इसके अलावा Musha clan strongest assassin clan के तौर पर जाना जाता है, जो कि बहुत ही डेडली और खतरनाक है। अगर तुम इस स्किन को हासिल कर लेते हो तो फिर तुम ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्गेस्ट क्लोन बॉडी को हासिल कर चुके होगे।
तुम इसका मतलब जानते हो ना? और अब तो तुम्हारा गोल्डन हॉर्न बीस्ट भी यूनिवर्स लेवल का हो गया है, यानी कि तुम आसानी से क्लोन बॉडी बना सकते हो। वो बाता उसे ये सब बता रही थी कि फैंग उस मूशा क्लैन की स्किन को टेस्ट कर रहा होता है कि आखिर ये है क्या और कैसा फील होता है। जैसे ही उसे टच करता है तो वो पूरी की पूरी स्किन उसकी बॉडी पर आ गई थी, virtually not in real. Fang उसे फील करके चेक कर रहा होता है कि तभी बाता उसे खींचकर अपने साथ एक तीसरे ट्रेजर को दिखाने के लिए ले गई थी, जिसे दिखाते हुए वो कहती है, ये है लिंक फ्रूट, ये प्लांट फर्टिलिटी के लिए हाईली इफेक्टिव है, ये तुम्हारे और होंग के क्लाउड रबिंग वाइन के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। अब ये सब जान लेने के बाद फैंग दोबारा से ऑक्शन में आ जाता है, जहाँ पर आते हुए वो कहता है, वाह क्या ट्रेजर्स चूज किए हैं तुमने। और फिर वो अंदाज़ा लगाने लगता है कि मेरे पास जो पैसे हैं, क्या मैं उन पैसों से इन तीनों आइटम्स को ऑब्टेन कर पाऊंगा। तो सारा अंदाज़ा लगा लेने के बाद वो बाता को बताता है कि अगर हम इन तीनों ट्रेजर्स की स्टार्टिंग प्राइस को ही मिलाएं तो वो 1.6 हुन युआन बनते हैं। मुझे लगता है कि इन सभी को हासिल कर पाना हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट होगा। तो बाता उसे कहती है, नहीं नहीं नहीं, क्या तुम भूल गए? तुमने पहले अपने छोटे भाई को एक इन्वेस्टमेंट दी थी और तुमने उससे कहा भी था कि वो सारे का सारा कैपिटल और उससे जितनी भी प्रॉफिट हुई है वो तुम्हें ट्रांसफ़र कर दे। फैंग सोचने लगता है और कहता है, ओ हाँ, यानी कि अब हम इन तीनों ट्रेजर्स को आसानी से हासिल कर सकते हैं। ये सोचकर वो दोनों काफ़ी खुश हो गए थे। इसी के साथ व्यू चेंज हो जाता है और हमें दिखाया जाता है बिन ग्लैंग प्लेनेट का सीन, जहां पर नोलांसन क्लैन लीडर अपनी पूरी की पूरी आर्मी के साथ रुका हुआ है। उसके सामने ये न्यूज़ चल रही थी कि दो यूनिवर्स लेवल 8 के इंडिविजुअल्स अर्थ पर अपीयर हुए हैं, जिन्होंने अर्थ पर हमला करने वाले लोगों को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। अपने सामने ये न्यूज़ देखकर नोलांसन क्लैन लीडर बहुत ज्यादा गुस्से में आ गया था। वो अपनी चेयर को नोचते हुए कहता है, लुओ फैंग, आखिर तुम ऐसी कौन सी ट्रिक यूज कर रहे हो? ना सिर्फ तुमने ड्यून को जान से मार डाला, बल्कि तुमने बेकारुल को भी मुझे धोखा देने पर मजबूर कर दिया। ये कहते हुए वो वहाँ पर मौजूद अपनी एआई को इशारा करता है, जिस इशारे को देखते हुए वो एआई किसी को कांटेक्ट करने लगती है। जैसे उसका कांटेक्ट हो जाता है तो हम देखते हैं कि ये तो नोलांसन क्लैन लीडर ने ब्रोलिन से कांटेक्ट किया है। ब्रोलिन नोलांसन क्लैन लीडर को देखते ही कहती है, नोलांसन, अगर तुम अर्थ के बारे में बात करना चाहते हो तो अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट मत करो। मैं जानती हूँ कि तुम लोगों को स्लूबो फैंग की वजह से बहुत सारे नुकसानात का सामना करना पड़ा है, और अब क्योंकि तुम मेरे पास आ चुके हो तो ऐसा लगता है कि अब तुम्हारे पास और कोई भी ट्रम्प कार्ड नहीं बचा। उनकी इस बात पर नोलांसन क्लैन लीडर थोड़ी देर के लिए सोचता है और फिर नाइन्थ प्रिंसेस से कहता है, मेरे पास एक ट्रम्प कार्ड है। रियल्म विद हिम रियल्म की बैटल में किंगडम टीम ने अपने बहुत सारे ट्रूप्स को खो दिया, जबकि मेरे पास अब भी एसेट्स हैं जो तुम्हारी सिचुएशन को रिस्टोर करने में तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं। प्रिंसेस ब्रोलिन, मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी एडवाइस को ज़रूर सुनोगी। ये सारी बात नोलांसन क्लैन लीडर बहुत ही एटीट्यूड के साथ कर रहा होता है और वो नाइन्थ प्रिंसेस को अपनी एडवाइस सुनने के लिए मजबूर कर ही लेता है। इसी के साथ सीन चेंज होता है और हमें ऑक्शन का सीन दिखाया जाता है, जहां पर अब होस्ट सेकंड आइटम को लेके आता है, जो कि होती है C three level laser weapon, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस थी 0.1 हुन युआन। वहां पर मौजूद बैठे लोग एक के बाद एक बिड करते जाते हैं और फिर जो सबसे ज्यादा बिड लगाता है वही उस वेपन को हासिल कर लेता है, जबकि लुओ फैंग बस देख रहा था कि कब मेरे ट्रेजर्स आएंगे, कब मैं भी बिड लगाऊंगा। और अब इस आइटम के सेल हो जाने के बाद वहां पर वो लाया जाता है जिसका फैंग को बेसब्री से इंतजार था।
गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट, जिसे देखकर फैंग और वहां पर मौजूद बाकी सभी लोगों की आंखें चमक उठी थी। और अब एक एक करके वहां पर मौजूद सभी पावरफुल और वेल्थी पीपल्स इसकी बिडिंग करना शुरू कर देते हैं। इस वेपन की बिडिंग तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। ये वन हुन युआन से शुरू होते हुए 3.3 हुन युआन तक पहुंच चुकी थी। इतनी ज्यादा प्राइस को देखकर लुओ फैंग की तो सांस फूल चुकी होती और उसके पसीने भी छूट रहे थे, पर क्योंकि वो इस वेपन को अपने हाथ से जाने नहीं दे सकता था, इसीलिए वो एक गहरी सांस लेते हुए 3.6 हुन युआन की बिड लगा देता है, जिसे देखकर तो होस्ट भी हैरान हो गया था। और फिर वो काउंटडाउन शुरू करता है, 3.6 हुन युआन 1, 3.6 हुन युआन 2। वहां पर मौजूद लोग इस वेपन को खरीदने के लिए और ज्यादा प्राइस नहीं दे सकते थे, इसलिए वो कोई भी बोली नहीं लगाते। और अब इसी के साथ ये वेपन मिल जाता है लुओ फैंग को। बिडिंग कंप्लीट होते साथ ही होस्ट लुओ फैंग को कॉन्ग्रेचुलेट करता है और फैंग और ववाता तो खुशी के मारे झूम उठते हैं। अभी ये दोनों खुशी मना ही रहे थे कि तभी वहां पर होस्ट नेक्स्ट आइटम को लेके आता है, जो कि होती है मूशा क्लैन की स्किन, जिसे देखकर इन दोनों की खुशी तो मानो जैसे गायब ही हो गई थी। और फैंग कहता है, इतनी जल्दी? फैंग काफी चौंक चुका था, जबकि मूशा क्लैन की स्किन की बिडिंग स्टार्ट हो चुकी थी। वो बात अपना बैलेंस चेक करते हुए लुओ फैंग को बताती है, हमारे बैंक अकाउंट में तो अब कोई भी बैलेंस नहीं बचा। अगर तुम मूशा क्लैन की स्किन के साथ नेगोशिएट करना चाहते हो तो तुम्हारे पास एटलीस्ट 3.5 हुन युआन होने चाहिए, पर हमारे पास तो सिर्फ 0.37 है। अब क्योंकि लुओ फैंग के पास बिल्कुल भी पैसे नहीं बचे थे, इसीलिए वो अपने ब्रदर को कॉल करता है कि उसके पास जितना भी कैपिटल है वो सारा का सारा मुझे सेंड कर दे ताकि मैं इस ट्रेजर को हासिल कर सकूं। तो फैंग का ब्रदर उससे कहता है, ब्रदर डोंट वरी, अभी इस वक्त मेरे पास थ्री हुन युआन है, पर स्टॉक की प्राइस अभी भी बढ़ रही है। एक तरफ यहाँ लुओ फैंग का ब्रदर ट्रेडिंग कर रहा था, जबकि वहाँ दूसरी तरफ ऑक्शन में मूशा क्लैन की बिडिंग बढ़ती जा रही थी। अब क्योंकि फैंग यहाँ पर कुछ नहीं कर पा रहा था, इसलिए उसे काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था, जबकि दूसरी तरफ लुओ फैंग का ब्रदर वो अभी भी ट्रेडिंग की स्क्रीन पर अपनी नजर टिकाए हुए था। लोग तो बिडिंग रोकने का नाम ही नहीं ले रहे थे, एक के बाद एक बिड करते जा रहे थे। मूशा क्लैन की स्किन की बिडिंग को इतना ज्यादा बढ़ता हुआ देखकर फैंग के पसीने छूट रहे थे, जबकि दूसरी तरफ उसके ब्रदर के स्टॉक्स की प्राइस भी रॉकेट की तरह तेजी के साथ बढ़ रही थी। फैंग को अपना बैलेंस देखकर गुस्सा आ रहा था कि अब मैं बिड कैसे करूं, जबकि दूसरी तरफ वो अपने स्टॉक्स की प्राइस को बढ़ता हुआ देखकर कहता है, इनफ, ये काफी है मेरे लिए। और इसी के साथ वो अपने स्टॉक्स में जितना भी पैसा उसने लगाया था सारा का सारा बाहर निकाल लेता है। और फिर उसने वो सारा पैसा अपने ब्रदर के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया था, जिसकी वजह से फैंग के अकाउंट में अब 2.4 हुन युआन हो चुके थे, जिसे देखकर वो खुश हो जाता है। तभी बाता कहती है, ये हुई ना बात, अब हम इस मूशा क्लैन की स्किन को आसानी से खरीद सकते हैं, क्योंकि ये अमाउंट एस्टिमेटेड टारगेट अमाउंट से ज्यादा है। साथ ही वो हुआ की तारीफ करते हुए कहती है, लुओ फैंग, तुम्हारा छोटा भाई तो वाकई ही अर्थ का स्टॉक गॉड है। मेरे ख्याल से बुबाता भी ट्रेडिंग के बारे में सीख रही है। जब वो अपने चार्ट को देखती है तो वो उदास हो जाती है, क्योंकि वो कुछ भी हासिल नहीं कर पाई थी, जबकि फैंग खुश हो रहा था कि अब मैं मूशा क्लैन की स्किन को खरीद सकता हूँ। और इसी के साथ वो मूशा क्लैन की स्किन की सबसे हाईएस्ट बिड करता है, जो कि होती है 3.9 हुन युआन। इतनी ज्यादा अमाउंट को देखकर वहां पर मौजूद सभी लोगों की खटिया खड़ी हो गई थी और अब कोई भी इससे ज्यादा बोली नहीं लगा रहा था, इसीलिए होस्ट काउंटडाउन शुरू करता है, 3.9 हुन युआन 1, पर कोई भी इससे आगे बिड लगाने को तैयार नहीं था और इसी वजह से अब ये मूशा क्लैन की स्किन हो जाती है लुओ फैंग की।
मूशा क्लैन की स्किन को अपना हुआ देखकर बुबाता की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। लुओ फैंग और बुबाता दोनों ही बहुत खुश होते हैं, जबकि हुआ सुकून का सांस लेता है कि चलो फाइनली मैं अपने ब्रदर के काम आया। अभी वो सुकून का सांस ले ही रहा था कि तभी उसकी वाइफ वहां पर आ जाती है और कहती है, लुओ हुआ। बेचारा डर गया था और वह चिल्लाते हुए कहती है, मैंने तुम्हें कितनी बार खाने के लिए बुला लिया, तुम आ रहे हो या नहीं? और वो बेचारा अपनी वाइफ को मनाते हुए वहां से ले जाने लगता है, हाँ हाँ चलो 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 डिनर करते हैं। और उसकी वाइफ उससे कहती है, अगर तुम्हें अभी भी कोई काम करना है तो मुझे बता दो। वो कहता है, नहीं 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 नहीं, चलो हम डिनर करते हैं, कोई काम नहीं है अब। पर वो अभी भी उस पर गुस्सा कर रही थी कि तुम हमेशा ऐसा ही करते हो, जब भी मैं बुलाती हूँ तुम कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करते। वो उसे मनाते हुए वहां से ले गया था। इसी के साथ सीन चेंज होता है और हम देखते हैं लुओ फैंग को, जिसने अब ऑक्शन से अपनी मर्जी के सारे के सारे ट्रेजर्स को खरीद लिया था, जो जो भी उसे चाहिए था। वो उन दोनों ट्रेजर्स और फ्रूट्स को देखते हुए खुश हो रहा होता है और इसके बाद आकर चेयर पर बैठ गया था। तभी अचानक से उसको किसी की कॉल आती है। फैंग कॉल को पिक करता है तो वो सामने वाला पर्सन खुद को लुओ फैंग से इंट्रोड्यूस करवाता है। मिस्टर लुओ फैंग, क्या आपने मुझे पहचाना? मैंने आपकी अर्थ को बाय करने में हेल्प की थी, क्या मैं आपको याद हूँ? तो फैंग उससे कहता है, हाँ मुझे सब याद है, क्या हुआ? तो वो फैंग को बताता है, दरअसल यहाँ से इमिग्रेट करने का प्लान बनाया गया था, पर अचानक से हमारे सुपीरियर्स ने अर्थ के डाटा को इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर दिया है। वो लोग आपको नोलांसन्स के साथ बातचीत करने के लिए पुश करने का इरादा बना रहे हैं, अर्थ की ओनरशिप को चेंज करने के लिए। उन्होंने ये भी कहा है कि मैं आपको डिफेंड कर रहा हूँ, इसीलिए मुझे भी इंटेरोगेट किया जाएगा, आपको मेरी मदद करनी होगी। जिस पर फैंग कुछ सोचने के बाद खड़ा होते हुए कहता है, अभी इतना टाइम हो जाने के बाद वो लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, ज़रूर इसके पीछे कोई ना कोई होगा, आखिर वो कौन है जो ये सब करवा रहा है। जिस पर वो बंदा लोगों से छुपते छुपाते लुओ फैंग को रिप्लाई करता है, मुझे नहीं पता, पर वो जो कोई भी है बाहर से आया है, और जहाँ तक मैं जानता हूँ वो नाइन्थ प्रिंसेस का ट्रस्टेड बंदा है। नाइन्थ प्रिंसेस का नाम सुनते ही लुओ फैंग को सब समझ आ जाता है कि आखिर ये कौन करवा रहा है, इसीलिए उसे काफी ज्यादा गुस्सा आ गया था। व्यू चेंज होकर हमें दिखाया जाता है नाइट का सीन, जहां पर फैंग अपनी सारी की सारी टीम को इकट्ठा करके उनसे डिस्कस करता है। बैकर रूल के जाने के बाद अब नोलांसन क्लैन लीडर और ज्यादा होल्ड नहीं कर सकता, और मुझे ये तो आइडिया था कि नोलांसन क्लैन लीडर नाइन्थ प्रिंसेस के साथ कोऑपरेशन करने की कोशिश करेगा, पर इतनी जल्दी करेगा ये मैंने नहीं सोचा था। नोलांसन्स हमारे साथ डिस्कशन करना चाहते हैं और अगर हमने इस डिस्कशन को रिफ्यूज किया तो फिर हो सकता है कि किंगडम अपनी फोर्स को यूज करे। फैंग की ये बात सुनकर लीडर होंग उससे कहते हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि किंगडम के डिसीजंस किंगडम मेंबर से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, और अब ऐसा होने की वजह से अर्थ नोलांसन्स का सामना करने से भी ज़्यादा डेंजरस कंडीशन में आ चुकी है। उनकी इस बात पर फैंग कहता है, क्या होगा अगर हम अपनी हिफाजत के लिए इनसे भी हायर पावर से मदद लें तो? जिस पर बबाता हैरान होते हुए उसके पास आती है और कहती है, तुम्हारा मतलब यूनिवर्सल किंगडम या फाइव मेजर ऑर्गेनाइजेशंस से अर्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए कहना है? आखिर तुम सोच क्या रहे हो?
ऐसा कैसे हो सकता है? अभी इससे पहले कि उसकी बात कंप्लीट भी हो पाती तभी मिस्टर वो कहते हैं, ये प्लान आजमाया जा सकता है। तो बबाता को इस बात पर कुछ समझ नहीं आती कि आखिर कैसे। तभी मिस्टर वो डिटेल में बताते हैं, हर दस हज़ार साल बाद यूनिवर्सल वर्चुअल कंपनी एक ग्रैंड पार्टी होल्ड करेगी और उस टाइम यूनिवर्स में मौजूद सभी किंगडम्स आपस में एक पीस एग्रीमेंट साइन करेंगे। इसी वजह से हिलियोंगशन किंगडम लापरवाही से एक्ट नहीं करेगा और हमारी अर्थ सेफ हो जाएगी। मिस्टर वो जो भी बात कर रहे थे वो बात इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती थी और वो ये बात एक बुक को रीड करते हुए कर रहे थे, इसलिए वो बात उनसे वो बुक छीन लेती है और उसे रीड करते हुए कहती है, हाँ वाकई ही ये बिल्कुल सही बोल रहा है। मिस्टर वू बबाता से उस बुक को छीनने की कोशिश करते हैं पर नहीं छीन पाते, क्योंकि हम तो जानते हैं कि बबाता कितनी फास्ट है। तो बबाता लुओ फैंग को इसके बारे में डिटेल में बताने लगती है कि जो ग्रैंड पार्टी होने वाली है ये असल में एक पीक बैटल है जो पावर के लिए की जाती है। इसे जीनियस पीक बैटल भी कहा जाता है क्योंकि इसमें यूनिवर्स में मौजूद सभी स्टार लेवल के जीनियसेस को बैटल के लिए टारगेट किया जाता है। सिर्फ एक universal kingdom hundreds of billion geniuses को इकट्ठा करता है। इसके अलावा उनकी तादाद ट्रिलियंस से भी ज्यादा है। ये सब सुनकर फैंग बेचारा तो सोच में पड़ गया था। तभी वो बात उसे और कहती है, बहुत सारे सिलेक्शंस के बाद सबसे ज्यादा स्किल्ड लोगों के ग्रुप को डिफेंड करने के बाद ही तुम वर्चुअल यूनिवर्सल कंपनी में इंटर होने के लिए एलिजिबल हो पाओगे। ये सब कुछ जानकर लीडर होंग, वॉरियर लीशन और लुओ फैंग काफी हैरान हो चुके थे और फैंग कहता है, ये यूनिवर्स तो बहुत बड़ा है, इस बार की ये पार्टी सभी के सभी जीनियसेस को इकट्ठा करेगी। तभी वो बात फैंग को बताती है, जो कोई भी इस बैटल को विन करेगा वो रेयर जीनियस होगा। हालांकि इसमें कामयाब होने के चांसेस बहुत कम हैं, पर अगर तुम कामयाब हो जाते हो तो तब जीनियस बैटल खत्म होने के बाद भी हिलियोंगशन किंगडम तुम्हें प्रोवोक करने की हिम्मत नहीं करेगा। जिस पर वॉरियर लीशन खुश होते हुए कहते हैं, हाँ फिर तो इससे अर्थ प्रोटेक्ट हो जाएगी और इसी के साथ साथ हम इसे यूनिवर्स में मौजूद सभी स्ट्रॉन्गेस्ट लोगों से सीख भी पाएंगे। हमारे पास इस बैटल को ज्वाइन ना करने का कोई भी रीजन नहीं है। हाउएवर ये जीनियस बैटल दस हजार साल में सिर्फ एक बार होती है। बबाता, इस बैटल को होने में भी कितना टाइम बाकी है? तो बबाता बताती है, सिर्फ दो साल, जस्ट दो और साल। बबाता की इस बात पर वो तीनों बैटल में ज्वाइन होने के लिए रेडी हो चुके थे। तभी बबाता उन्हें और बताती है, जब तक हम बैटल के खात्मे की मुद्दत तक का इंतजार करेंगे तब तक अर्थ भी टेम्परेरली सेफ रहेगी। तभी फैंग कहता है, पर उससे पहले हमें अर्थ के ओनरशिप के डिस्कशन से निपटने के बारे में कोई तरीका सोचना होगा ना, और एट the same time हमें अपनी ट्रेनिंग में सुस्ती नहीं करनी होगी। इसी के साथ अब ये सभी के सभी प्रॉमिस करते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम अर्थ को प्रोटेक्ट करके ही रहेंगे। और अब ये प्रॉमिस हो जाने के बाद लीडर होंग, वॉरियर लीशन और लुओ फैंग अपनी ट्रेनिंग शुरू कर देते हैं। अब फैंग लीडर होंग को अपनी क्लाउड रबिंग वाइन की पावर को बढ़ाने के लिए हंड्रेड लेक फ्रूट्स देता है, जिनकी मदद से cloud rubbing vine universe level के फोर्थ लेवल पर पहुंच जाएगी। लीडर होंग इनको लेने के बाद अपनी कल्टीवेशन शुरू कर देते हैं और इसी के साथ साथ लुओ फैंग मूशन क्लैन की स्किन को गोल्डन हॉर्न बेहमोथ की इनर वर्ल्ड में ले जाकर उसे अपनी एक और क्लोन बॉडी बनाना शुरू कर देता है, जिसे वो अपनी सेकंड बॉडी के तौर पर यूज करेगा। पर क्योंकि इस बॉडी की क्लोनिंग ह्यूमन बॉडी से ज्यादा डिफिकल्ट है, इसीलिए इसे फाइट के लिए पूरी तरह से तैयार होने में कुछ साल लगेंगे। ये प्रोसेस शुरू कर देने के बाद लुओ फैंग अपनी कल्टीवेशन और अपने वेपन की पावर को टेस्ट करना शुरू कर देता है और साथ ही साथ हमें बताता है कि गॉडली डिसेंडेंट आर्मामेंट मेरा फ्यूचर मेन वेपन होगा। मैं फील कर सकता हूँ कि ये कितना ज़्यादा पावरफुल है। हालांकि इसे इसकी सारी फॉर्म्स में ट्रेन कर पाना बहुत ही मुश्किल होने वाला है, पर मैं करके रहूँगा। ये कहते साथ ही फैंग उस वेपन की पहली फॉर्म को मास्टर करना शुरू कर देता है और जैसे ही वो उसकी पावर्स को फील करता है तो वो कहता है, अब मुझे समझ आ रहा है इस वेपन का स्ट्रॉन्गेस्ट गॉड वेपन का टाइटल वाकई ही इस पर फिट बैठता है। मैं फील कर पा रहा हूँ ये वेपन बहुत ज़्यादा डेडली है। एक तरफ यहाँ पर फैंग अपने वेपन के साथ कल्टीवेशन और प्रैक्टिस कर रहा था, जबकि वहीं दूसरी तरफ लीडर होंग भी अपने वेपन के साथ कल्टीवेशन करते जा रहे थे। ये तीनों ब्रदर मिलकर एक दूसरे के साथ फाइट करते हुए अपनी पावर और एक्सपीरियंस को और भी ज्यादा बढ़ाने लगते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि लुओ फैंग अपने न्यू वेपन को यूज करते हुए आसानी से लीडर होंग और वॉरियर लीशन का एक साथ सामना कर पा रहा है। फैंग की पावर्स अब इतनी ज्यादा बढ़ चुकी थी कि लीडर होंग और वॉरियर लीशन मिलकर भी उसका सामना नहीं कर पा रहे थे और इनको ऐसे कल्टीवेशन करते करते काफी समय बीत जाता है। तभी हमें दिखाया जाता है लुओ फैंग की वो क्लोन बॉडी को, जो कि अब गोल्डन और बहमूद के इन वर्ल्ड में काफी हद तक तैयार हो चुकी थी। वॉरियर लीशन भी जोरों शोरों से अपनी कल्टीवेशन और पावर को बढ़ाने में लगे हुए थे। इसी के साथ साथ वॉरियर लीशन कहते हैं, सभी लोग बड़ी शिद्दत के साथ अपनी कल्टीवेशन और पावर बढ़ाने में लगे हुए हैं, क्योंकि हम जानते हैं इन दो सालों में अर्थ की हिफाजत सिर्फ हमें ही करनी है। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है कि लीडर होंग और लुओ फैंग मेडिटेट करते हुए अपनी पावर्स को स्टेबलाइज कर रहे हैं और फिर ट्रेनिंग करते हुए जितनी ज्यादा हो सके उतना ज्यादा एक्सपीरियंस इकट्ठा कर रहे हैं और अपने वेपन्स के बारे में ज्यादा से ज्यादा जान रहे हैं। तो देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट एपिसोड में कि आखिर लुओ फैंग अपने वेपन को किस तरह से यूज करेगा।